Tune in to Sports 360 with Ahmed Hammad.
West Indies और इंग्लैंड की क्रिकेट टीमों के दरमियान नॉर्थ साउंड में खेले जा रहे तीन वनडे इंटरनेशनल मैचेस के दूसरे मैच में इंग्लैंड ने West Indies को पाँच विकेटों से हराकर series एक एक से बराबर कर दी। जी हाँ, इस मैच में इंग्लैंड के कैप्टन Liam Livingstone ने टॉस जीतकर पहले फील्डिंग करने का फैसला किया और West Indies को पहले बैटिंग की दावत दी। तो West Indies की टीम मुकर्ररा पचास ओवर में छह विकेटों के नुकसान पर तीन सौ अट्ठाईस रन बना सकी और जवाब में इंग्लैंड ने मतलूबा हदफ पाँच विकेटों के नुकसान पर सैंतालीस अशारिया तीन ओवर में पूरा करके मैच पाँच विकेटों से जीता, जबकि अभी पंद्रह गेंदे यानी दो अशारिया तीन ओवर का खेल बाकी था। जनाब West Indies की इनिंग का आगाज होता है तो सात के स्कोर पे पहली विकेट गिरती है। ब्रेंडन किंग दूसरे ओवर की चौथी बॉल पे सात ही रन बनाए, दस गेंदों का सामना किया, एक चौका इनकी इनिंग में, सत्तर के स्ट्राइक रेट के साथ खेल रहे थे। He was caught by Jordan Cox off the bowling of John Turner. और फिर उसके बाद से दूसरी विकेट जो है वो बारह के स्कोर पे एवन लुइस पिछले मैच में ज़बरदस्त century score की थी, यहाँ सिर्फ चार रन बना के आउट हुए, छह गेंदों पे चार रन बनाए, छियासठ का इनका strike rate, caught by Phil Salt off the bowling of John Turner. और फिर तीसरी विकेट एक सौ पचपन की, जी हाँ एक सौ पचपन के स्कोर पे तीसरी विकेट गिरती है। तीसरी विकेट की पार्टनरशिप में एक सौ तैंतालीस रन, एक सौ तिरसठ गेंदों पर एक सौ तैंतालीस रन बनते हैं between Shai Hope and Keacy Carty. और शाई होप ने नवासी गेंदों पे इकहत्तर, जबकि Keacy Carty ने चौहत्तर गेंदों पे सत्तर रन बनाए। और इस तरह इनकी टीम का टोटल पहुंचता है बारह पे दो खिलाड़ी आउट से लेकर एक सौ पचपन पे तीन खिलाड़ी। यहाँ पे Keacy Carty out होते हैं तीसरे खिलाड़ी, और इकतीसवें ओवर का खेल इकहत्तर रन बनाए इन्होंने और सतहत्तर गेंदों का सामना किया, पांच चौके और एक छक्का इनकी इनिंग में शामिल था, बानवे इनका strike rate and he was bowled by Adil Rashid. फिर उसके बाद से चौथी विकेट की पार्टनरशिप पे फिर आपको नजर आता है कि उनासी रन, सत्तावन गेंदों पे उनासी रन, जिसमें शाई होप ने बाईस और Sherfane Rutherford ने चौवन रन बनाए और West Indies का टोटल लेकर जाते हैं ये दो सौ चौंतीस के स्कोर पे। तब Sherfane Rutherford after after scoring his half century was out. 54 run बनाते हैं छत्तीस गेंदों पे, चार चौकों और तीन छक्कों की मदद से, एक सौ पचास इनका strike rate, caught by Moseley off the bowling of Liam Livingstone. फिर पांचवी विकेट दो सौ छप्पन के स्कोर पे, जी हाँ पांचवी विकेट पे भी इकतीस रन की पार्टनरशिप सिर्फ सत्रह गेंदों पे, जिसमें शाई होप ने पांच ही रन बनाए, लेकिन शिमरॉन हेटमेयर ने ग्यारह गेंदों पे चौबीस रन बनाए, तो ये इकतीस रन की पार्टनरशिप। और फिर पांच विकेट दो सौ पैंसठ के स्कोर पे शिमरॉन हेटमेयर चौबीस रन बना के आउट होते हैं ग्यारह गेंदों पे तीन छक्कों की मदद से दो सौ अट्ठारह के स्ट्राइक रेट के साथ, caught by Jofra Archer off the bowling of Adil Rashid. और इसके बाद छठी विकेट दो सौ सत्तानवे के स्कोर पे, जी हाँ छठी विकेट की पार्टनरशिप में फिर आपको नजर आता है कि बत्तीस रन रोस्टन चेज और शाई होप ने, और फिर रॉस्टन चेज और फोर्ड ने भी इकतीस रन की पार्टनरशिप की। तो छठी विकेट जो है वो गिरती है दो सौ सत्तानवे के स्कोर पे। Shai Hope after scoring a century और ये उनकी वनडे में सेवनटीन सेंचुरी है and he is fourth in the list of scoring most centuries for West Indies in one day international. और फिर इनकी बाकी आखिरी विकेट की पार्टनरशिप में जिसका आपको बताया कि दोबारा मजीद जो है इकतीस रन अट्ठारह ही गेंदों पे बनते हैं, नाकाबिल शिकस्त पार्टनरशिप और इनका टोटल पॉइंट है तीन सौ अट्ठाईस छः विकेटों के नुकसान पर मुकर्ररा पचास ओवर्स में। इनकी इनिंग में नंबर ऑफ बाउंड्रीज देखी जाए तो इनकी जानिब से कुल आपको नजर आएगा चौदह छक्के इनके बैट्समैन, बहुत ज़्यादा नंबर ऑफ सिक्सेस की बात है। और इसी तरह अगर चौकों की बात की जाए तो 20 चौके, 20 चौकों और 14 छक्कों की मदद से West Indies ने पहले बैटिंग करते हुए मुकर्ररा पचास ओवर्स में छः विकेटों के नुकसान पर तीन सौ अट्ठाईस रन बनाए। और इंग्लैंड की बॉलिंग देखी जाए तो इंग्लैंड की जानिब से कुल नौ बॉलर्स यूज़ किए गए। जोफ्रा आर्चर नौ ओवर में एक मेडन चालीस रन दिए, एक विकेट हासिल की। जॉन टर्नर छः ओवर में बयालीस रन दिए, दो विकेटें हासिल की। साकिब महमूद आठ ओवर में छप्पन रन दिए, कोई विकेट हासिल नहीं की। आदिल रशीद दस ओवर में बासठ रन दिए, दो विकेटें हासिल की। Liam Livingstone सात ओवर में छप्पन रन दिए और एक विकेट हासिल की। Jacob Bethell तीन ओवर में बीस रन दिए, कोई विकेट हासिल नहीं की। Will Jacks दो ओवर में सोलह रन दिए, कोई विकेट हासिल नहीं की। सैम करन तीन ओवर में सत्रह रन दिए, कोई विकेट हासिल नहीं की। और डैन मुजले ने दो ओवर में सत्रह रन दिए और कोई विकेट हासिल नहीं की। जवाब में इंग्लैंड, जिसको तीन सौ उनतीस रन का हदफ मिला, उसने मतलूबा हदफ सैंतालीस अशारिया तीन ओवर में छः अशारिया नौ दो की औसत से पाँच विकेटों के नुकसान पर पूरा करके मैच पांच विकेटों से जीत लिया। इनका आगाज देखा जाए तो पांचवें ओवर में इनकी पहली विकेट गिरती है सैंतीस के स्कोर पे और आउट होने वाले ओपनिंग बैट्समैन Will Jacks ग्यारह गेंदों पर एक चौके की मदद से बारह रन बना के आउट होते हैं। एक सौ नौ इनका strike rate, caught by Evin Lewis off the bowling of Matthew Forde. फिर दूसरी विकेट जो है वो तिरसठ के स्कोर पे जॉर्डन कॉक्स आउट होते हैं बारहवें ओवर में। इन्होंने चार ही रन बनाए, उन्नीस गेंदे खेले, काफी गेंदे कंज्यूम कर ली लेकिन सिर्फ चार रन बनाए। Caught by Shai Hope off the bowling of Shamar Joseph. फिर तीसरी विकेट जो है वो 107 के स्कोर पे गिरती है। Phil Salt आउट होते हैं, उनसठ रन बनाए, उनसठ ही गेंदों का सामना किया, आठ चौके इनकी इनिंग में शामिल थे, एग्जैक्टली हंड्रेड का इनका strike rate, caught by Gudakesh Motie off the bowling of Matthew Forde. और चौथी विकेट 160 के स्कोर पे Jacob Bethell आउट होते हैं after scoring a half century. He scored 55 off 57 balls, hitting four fours and two sixes with a strike rate of 96, and he was caught by Jayden Seales off the bowling of Roston Chase. पांच विकेट एग्जैक्टली तीन सौ के स्कोर पे एक सौ चालीस रन की पार्टनरशिप होती है। जी हाँ, इस एक सौ चालीस रन की पार्टनरशिप सिर्फ एक सौ सात गेंदों पे between Liam Livingstone and Sam Curran. Liam Livingstone ने इस पार्टनरशिप पे पचपन गेंदों पे उनासी और सैम करन ने बावन गेंदों पे बावन रन बनाए और अपनी टीम का टोटल लेकर गए तीन सौ के स्कोर पे छियालीसवें ओवर में। तब सैम करन आउट होते हैं और सैम करन ने बावन रन बनाए, बावन ही गेंदों का सामना किया, तीन चौके और एक छक्का इनकी इनिंग में शामिल था। He was caught by Shimron Hetmyer off the bowling of Matthew Forde.
और फिर उसके बाद से हमने देखा कि अनबीटन partnership है आखिरी विकेट की और उनतीस रन की बारह गेंदों से। फिर दो ओवर में उनतीस रन बनाए गए और इस वजह से इनकी टीम मैच जीत गई। एंड में Liam Livingstone पचासी गेंदों पे पांच चौकों और नौ छक्कों की मदद से 146 के स्ट्राइक रेट के साथ 124 पे not out रहे और डैन मूजले ने चार रन बनाए, ये भी not out रहे। लेकिन Liam Livingstone unbeaten century, match winning inning और अपनी टीम को मैच जिताकर सीरीज बराबर करने में कामयाब हुए। और इनकी इनिंग में अगर नंबर ऑफ बाउंड्रीज देखे जाए, जहां West Indies ने चौदह छक्के लगाए थे तो वहां इन्होंने भी कुछ कम नहीं, बारह छक्के इनकी जानिब से भी लगे। लेकिन अगर चौकों की बात की जाए तो इक्कीस चौके, जी हाँ एक चौका ज़्यादा है, जहां West Indies ने बीस लगाए थे, या इंग्लैंड ने इक्कीस चौके, इक्कीस चौकों और बारह छक्कों की मदद से इन्होंने सैंतालीस अशारिया तीन ओवर में मतलूबा हदफ हासिल करके मैच पांच विकेटों से जीत लिया। West Indies की बॉलिंग देखी जाए, मैथ्यू फोर्ड आठ अशारिया तीन ओवर में अड़तालीस रन दिए, तीन विकेटें हासिल की। जेडन सील्स आठ ओवर में छियासठ रन दिए, कोई विकेट हासिल नहीं की। शमार जोसेफ दस ओवर में बहत्तर रन देकर एक विकेट हासिल की। गुडाकेश मोटी नौ ओवर में इकहत्तर रन दिए, कोई विकेट हासिल नहीं की। Sherfane Rutherford दो ओवर में नौ रन दिए और कोई विकेट हासिल की। और रोस्टन चेज ने दस ओवर में तिरपन रन दिए और एक विकेट हासिल की। दोनों इनिंग का कंपैरिजन देखा जाए तो West Indies ने पहले दस ओवर में इकतालीस रन बनाए, दो विकेटों के नुकसान पर। इंग्लैंड ने पहले दस ओवर में अट्ठावन रन बनाए, एक विकेट के नुकसान पर। Middle part of the inning West Indies ने over number ten to over number forty, तीस ओवर में एक सौ चौरानवे रन बनाए, दो विकेटों के नुकसान पर। और इंग्लैंड ने तीस ओवर में दसवें से लेकर चालीस ओवर में एक सौ इकहत्तर रन बनाए, तीन विकेटों के नुकसान पे। लेकिन इंग्लैंड ने जो गियर चेंज किया, पहले सौ रन देखें तो West Indies ने बाईस अशारिया तीन ओवर में, इंग्लैंड ने अठारह अशारिया तीन ओवर में, और West Indies ने डेढ़ सौ रन उनतीस अशारिया तीन, इंग्लैंड ने पच्चीस अशारिया तीन ओवर में रन डेढ़ सौ रन मुकम्मल किए। और फिर उसके बाद से अगर दो सौ रन का हदफ देखा जाए तो West Indies ने छत्तीस ओवर में दो सौ रन और इंग्लैंड ने चौंतीस अशारिया चार ओवर में दो सौ रन बनाए। लेकिन इंग्लैंड की जानिब से Jacob Bethell ने पचास रन इक्यावन गेंदों पे, Phil Salt ने पचास रन बावन गेंदों पे और Liam Livingstone ने क्या ज़बरदस्त पचास रन साठ गेंदों पे, और he went on to score a century of 77 ball, hitting four fours and six sixes and thus winning the match by five wicket. जी हाँ, ज़बरदस्त इनिंग खेलने पर Liam Livingstone, जिन्होंने छप्पन रन के बाद एक विकेट भी हासिल की और साथ साथ पचासी गेंदों का सामना करते हुए एक सौ चौबीस रन की नाकाबिले शिकस्त इनिंग खेली, को मैच का बेहतरीन खिलाड़ी यानी कि man of the match करार दिया गया।
Keep on watching Sports 360 with Ahmed Hammad for latest news, views, and interviews of sports personalities from around the world.